नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका प्लैनेट आफ टेल्स पर, मैं महिमा आज आपको सुनाने जा रही हूँ, सुप्रिसिध्ध लेखे का मालती जोशी द्वारा लिखी गई कहानी, घर पिंटु ने पिल्ले को इतनी बेरहमी से जमीन पर दे पठका, कि दीपु का नन्ना सा मन करोना से पसीज उठा, इच्छा हुई कि पिंटु को कसकर एक जापड लगाए, पर पिल्ले को गोद में समेटते हुए, उससे बस इतना ही कहते बना, ऐसे मारा जाता है कहीं, गुंग बड़ा आया भगवान जी का भगत, हमारा पिल्ला है हम मारेंगे, हजार बार मारेंगे, मार डालेंगे, तुम बीच में बोलने वाले कौन होते हो, दीपु का सारा आविश ठंडा पड़ गया, पिल्ला कब उसके हाथ से चिनकर पारुल के पास चला गया, इसका भी उसे हो मुल किताब पड़ रही थी, दीपु की गुहार उनके कानों तक पहुची ही नहीं, खेच कर उसने किताब खीच ली, क्या है रे, क्यों तंग कर रहा है, मम्मी चीखी, पढ़ते समय कोई परेशान करे तो उन्हें बहुत गुस्सा आता है, पर दिन भर ही तो पढ़ती रहत उसने कुन मुनाते हुए अपनी फरमाईश पेश की, लकी है तो, वह तो पिंटु का है, तो क्या सब के लिए अलग लग उत्ते आएंगे, वह अकेला ही तो घर भर की नाक में दम किये रहता है, लेकिन पारुल पिंटु हमें छूने भी नहीं देते, हमें तो अपना वाला चाहिए, चाहिए तो पर रखोगे कहा, अपना सिर छुपाने के लिए तो ढंकी जगे नहीं, मम्मी ने भुन्बुना कर कहा, दीपु ने अपने चारो और देखा, मम्मी ठीकी तो कहती है, कितना छोटा सा तो कमरा है, वो तो दीपु की खटिया दिन मर मम्मी के पलंके नी रहती है, नहीं तो हिलने की भी जगे न रहे, नानी का पूजा वाला कमरा तो है, उनकी खाट और ठाकुट जी तो अब स्टोर में पहुँच गए हैं, नहीं तो शायद इसी कमरे में उनकी खुल-खुल खासी भी रात पर सुननी पड़ती, मम्मी तो फिर से अपनी पुस् इसलिए वह चुपचा बरामदे में खड़ा निमंतरन की रहा देखता रहा, लेकिन पिंटू के पास धेर से साथी थे, वह नक्कू क्यों बनने लगा, उनका खेल मजे में शुरू हो गया, फिर वहां खड़े रहना दीपू को बड़ा दयनी सा लगने लगा, वह हाल में च पूछ पूछेगा, तो पिंटू और पारूल मुत आकते रह जाएंगे, राजा बेटा तो दीपू ही बनेगा, शुश। दीपू जी सोफे पार पैर लेकर नहीं बैठते, कितनी बार मना किया है, उसने चौक कर देखा, मामी जी पता नहीं कब कमरे में आ गई थी, पता न मामी जी उसने साहस बटोडते हुए कहा, पिंटू हवाई जाहज बना रहा था, ये कच्रा उसी ने फैलाया है, कोई भी फैलाये बेटा, डाट तो हमी को खानी है, मामी जी ने कसेले स्वर में कहा, तो उससे लगा, ब्यर्थ ही अपनी सफाई देता रहा वहा, मामी जी को आजकल उसकी कोई भी बात अच्छी कहा लगती है, पहले बाड़ा लाड़ प्यार जाने कहा चला गया, होता क्या है, ये बच्चे चाहे लड़ाई करें, चाहे शरारत, नानी जी उसका पक्ष ले लेती है, और डाट पढ़ती है, पिंटू पर, पारुल पर, मामा जी भी बच्चों को ही घुड़क देते हैं, उससे कोई कुछ नहीं कहता, इसलिए हर बार मामी जी का मुझ भूल जाता है, बच्चे भी उससे कट जाते हैं, इससे तो अच्छा है थोड़ी डांट पढ़ जाया करे, तब इतना अकेला तो नहीं पढ़ जाएगा वह, इससे तो साइकल की घंटी बचती तो सब दोड़ पड़ते, यहां तो कुलफी का नाम भी ले लो तो गजब हो जाए, गाउ में सच मुच आनंद था, खूब लंबा चोड़ा घर, दूर दूर तक फैले खेत, बच्चे कहां समा जाते पता ही नहीं चलता, मजे से कुए पर नहा रहे हैं, करना चूस रहे हैं, पेड़ से कच्ची अम्या तोड़ रहे हैं, कोई रोकता नहीं था, ना दिन भर जूते मौझे पहनने की बंदिश थी, ना बारवा सौरी और थैंक्यू कहने का जंजट, डाइनिंग टेवल पर करीने से बैटकर तमीच से खाना खाने का सिर पाटनी ही लगती हैं, जाने कौन से अकाल से चला आया है, दिन भर भूख भूखी चलाया करेगा, अब उसे बार बार भूख लगाती है तो वह क्या करेए, अंग्रेजी इस्कूल की समस्या ना होती तो वह गाओं में ही बना रहता, मम्य चाहे यहां चली आती, यहां उसे जरा भी अच्छा नहीं लगता ममी सुबह कॉलेच चली जाती है दिन भर या तो पढ़ती है या बुनाई लेकर बैठ जाती है पापा को लंबी-लंबी चिठियां लेखने का काम और पाल लिया है अब दीपू को भूग लगती है तो वह किस से कहे मामी जी के पास जाने की हिम्मत नहीं पड़ती नानी मा लार तो सब करती है पर उनसे होता हवाता कुछ नहीं बस बैठे-बैठे ओडर दे दिया करती है ममी ने तो जैसे किचिन में ना जाने की कसम खा रखी है यह भी नहीं होता कि एक अदबार नानी की चाय ही बना दे कभी कबार ममी रसोई में चली जाया करें तो दीपू की भी पहुँच बहां हो जाए कितने दिन हो गए उसे आटे की लोई से चड़िया बनाए हुए भिंडी के डंठलों से दीबार पच चित्रकारी करना भी वज़े से भूलता जा रहा है ताजे उबले आलो में नमक लगा कर खाने की बड़ी इच्छा होती है पर मन मार कर रह जाता है कडाई में सिक्ते हुए मुगफली के दानों की सुगंद से उसके मूँ में पानी भराता है पिंटु उसके हिस्से के चार शे दाने उसे पकड़ा भी जाता है पर उससे मन कहां भरता है मन में तो यही लगा रहता है किस पिंटू के बच्चे ने जरूर बेइमानी की होगी नारियल की गरी कसने के बाद जो सफेज सफेज सा मीठा हिस्सा बच रहता है घर पर हमेशा उसके ही हिस्से में आता था पर यहां तो तीन-तीन दाविदार मौजूद हैं उसे पिंटू की तरह जबटना भी तो नहीं आता मम्मी का डर बना रहता है फिर पेटू कहलाने की चिंता भी हमेशा सिर्पा सवार रहती है सोफे पर पाव रखतो तो लोग कैसे कैसे देखने लगते हैं फिर खाने के लिए जिद करना तो बहुत बड़ी बात है होंबग करते करते वह विस्तर पर पसर गया था थोड़ी देर बाद जब आँख खुली तो देखा मम्मी शीशे के सामने खड़ी जूड़ा बांध रही हैं कहां जा रही हो मम्मी? जाना कहां है रे? यूही घूमने हम चले? चलो फटा फट तयार होकर वह बाहर आया तो देखा पिंटू और पालूल मम्मी से जूल रहे हैं बुवा पार्क जा रही हैं हम भी चलें? और बस मम्मी ने हां कर दी दोनों उचलते हुए कपड़े बदलने चले गए इतना गुस्सा आया उसे मना क्यूं नहीं कर दिया उसने मूफ लाकर कहा अरे बाहा ऐसे मना करते बनता है पगले? हमसे कुट्टी है दोनों की दिन में दस बार तो तुम्हारी कुट्टी होती है अच्छा चलो हम दोस्ती करवा देंगे दोस्ती हो तो गई गूमने का सारा मजा किरकिरा हो गया थोड़ी देर को मम्मी के साथ एक अलग दुनिया बसानी की सोच रहा था तब चौपट हो गया अब पूरे रास्ते पिंटू पटर पटर बोलता जाएगा पारुल तो ऐसे चिपट जाएगी जैसे उसकी अपनी मम्मी हो पार्क में मम्मी कहानी भी सुनाएगी तो पारुल गोद में चड़ी रहेगी सबसे ज़्यादा मुसीबत यह है कि ये लोग साथ में होते हैं तो मम्मी कुछ भी नहीं खिलाती घर पर तो कभी जी भर कर खा नहीं पाता दीपू मामा जी फौरण तार जाते हैं कल बुगा जी के साथ पिकनिक मनी होगी क्यों? वह कहते हैं और लगे हाथ मम्मी को भी एक हलकी सी डांट पिला देते हैं पता नहीं कैसे लोग हैं जरासा भी कुछ हजम नहीं कर सकते दीपू को खिला कर देखे कोई सच पापा में यह बात अच्छी है खूब खाएंगे खूब खिलाएंगे मम्मी टोकेंगी तो डांट देंगे खाने दो उसे अपनी तरह नाजुक मिजाद मत बनाओ अब तो पापा भी चाट पकोड़े खाने के लिए तरस गए होंगे वहां तो ये सब चीज़ें क्या मिलती होंगी बैसे उस दिन तो मामा जी बतला रहे थे कि आप तो लंदन में धेर सारे हिंदोस्तानी होटल खुल गए है सब तरह का खाना मिलने लगा है मतलब पापा भी वहां मजे कर रहे होंगे और दीपो यहां हिंदोस्तान में भी कुछ चीज़ों के लिए तरस गया है पार्क में गीली घास पर बैठा वो यही सब सोचता रहा और कुड़ता रहा पापा कब आएंगी मम्मी रात को उसने रोज की तरह मम्मी की गोत में तुबकते हुए पूछा क्या पता कब आएंगे मैं तो इतना बोर हो गई हूँ कहीं चलो न मम्मी कहां चलेंगे बेटा मम्मी ने हतास्वर में कहा सच तो था कहा जाएंगे मौसी की यहां अभी पिछली छुट्टियों में ही तो होकर आए हैं बारवार जाना के अच्छा लगता है फिर ले दे कर एक गाउं ही रह गया है दीपू की तो वहां मौज रहती है पर मम्मी विचारी बड़ी परेशान हो जाती है कहने को तो इतना बड़ा घर है पर धंका एक कमरा भी नहीं ना बिजली है ना नल बस गर्मी में तपते रहो पानी तो खेर महरी लाती है पर धंका बातरूम तो हो मम्मी हर बार अपना ट्रांजिस्टर ले जाती है पस सुनने का समय ही नहीं मिलता किताब तो वहां पर छूती तक नहीं बस दिन भाद ताई जी के साथ रसोई में घुसी रहती है या गाउं की औरतों से घिरी दादी के पास बैठी रहती है खूब आगे तरक से ढखे चुप चुप रहने वाली ये मम्मी कितनी अजनबी सी लगती है कितनी बेचारी सी अपने खूशी के लिए मम्मी पो परिशान नहीं करेगा वह अपने घर कब चलेंगे मम्मी अपने घर पापा तो आजाएं पापा कब आएंगे बस घूम फिर कर वही प्रशन पापा कब आएंगे मम्मी आखिर पापा की वह चिथ्थिया ही पहुँची जिसका इतनी बेसबरी से इंतजार था कितना खुश था दीपू उस दिन सारे घर में नाचता हुआ गा रहा था आप तो हम अपने घर जाएंगे मामी जी से आखिर न रहा गया पूछी लिया दीपू जी ये घर किसका है फिर तुम्हारा नहीं है ना उसने बे तकलुफी से कहा यह तो पिंटू लोगों का है हमारा तो भोपाल में है भोपाल को भूल जाओ बिटे अब कलकत्ता की बात करो मामा जी ने पीठ थप थपा कर कहा पर कलकत्ता की कलपना उसे गुदगुदान न सकी उसके मन प्राणों में तो वही पुराना घर बसा हुआ था पापा जी को लिवाने मामा जी के साथ दीपू और मम्मी दोन बंबई गए थे हवाई जाज देखने की उसकी बरसों की तमन्ना पूरी हुई थी और वहाँ तो इतने धेर सारे हवाई जाज थे वहाँ उतने सारे लोगों में दूर ही खड़ा रहा पापा को पहचान भी न सका पास आने पर भी कुछ देर तो संकोच में दूर ही खड़ा रहा आखिर पापा ने ही उसे गोद में उठा लिया कितना लंबा हो गया रहे तु उन्होंने प्यार से उसे चुमते हुए कहा वह धीरे धीरे पापा के गालों को छू कर देखता रहा फिर धीरे से बोला पापा अपन अब घर चलेंगे ना पापा उसके लिए धेर सारे खिलोने लाए थे फर वाला कोट, रंगीन स्वेटर तस्वीरों वाली रंगीन किताब है खुशी का जैसे पूरा सामान ले आये थे पर सबसे वड़ी खुशी थी तो बस उस घर जाने की अपने घर जाने की पापा आये तो महमान नवाजी का एक लंबा दौर शुरू हो गया कभी किसी के यहां खाने पर जाना है तो कभी किसी के यहां चाय पर दो-चार पार्टियां तो मामा जी ने ही दे डाली दीपू बुरी तर बोर हो गया था इन लोगों को दो साल से देखते देखते तंग आ चुका था अब कोई आकर्शन बाकी नहीं था लगता था पापा पता नहीं कितनी लंबी चुट्टी लेकर आये हैं घर चलने का नाम ही नहीं लेते मामा जी के यहां से चले तो सीधे गाउं पहुंचे वहां भी तो इंतजार हो रहा था दादी ने पता नहीं कितनी कैसी कैसी पूजा भाव रखी थी गाउं पहुंचते ही, वह खट राख शुरू हो क्या, मिलने वालों का यहां भी ताता लगा रहा, पापा इंग्लेंड क्या हो आए, जैसे अजूबा बन गए, दादी तो उन्हें ऐसे देखती थी कि बस, रोज शाम को नजर उतारी जाती, मम्मी कौने में छिपकर हसती रहत बालकनी पर घुटसवारी करके मम्मी को डराएगा, रेडियो के सुर में सुर मिला कर गाएगा, यह सारे काम उसने कबसे मुलतवी कर रखे हैं, पर मम्मी के साथ उस कबूतर खाने में प्रिविश करते ही उसका मन बैठने लगा, यह क्या मम्मी, यह अपना घर नहीं है, य यही है बेटा यह कलकत्ता है यहां ऐसे ही छोटे से घर में रहना पड़ेगा धत तेरे की क्या सोचा था और क्या निकला दूसरे दिन ही ट्रक आ गया था धीरे धीरे सामान खुलने लगा तो हर शौर बिसमय से उसकी बांचे खिल गई वो हर चीज को सुनता रहा मम्मी छत प मम्मी पर भी जैसे जादू हो गया था दिन भर बनी समरी लेकिन गुमसम रहने वाली मम्मी गुनगुनाती हुई काम में जुट गई थी सलवटों पड़ी साड़ी और विखरे विखरे बालों में मम्मी एकदम घरेलू लग रही थी पापा दनादन पैकिंग खोलते जा र नहीं थी दीपू उन दोनों के बीच फुदकता चोटे मुटे काम कर रहा था शाम तक किचिन सही शकल में आ गया था ड्रॉइंग रूम भी बैटने के लाइक हो गया था दोनों हाथ उपर उठाकर पापा ने एक लंबी सी जुमाई ली और एलान कर दिया कि बाकी काम कल कि पहना दिये और खुद नहाने चली गई पापा बोश वेसिन के सामने खड़े होकर शेप बनाने लगे नाइट सूट पहन का शेप बनाते पापा उसे बड़े अपने से लगे उनका या रूप तो बहूलता जा रहा था जब से आये थे पापा बड़िया सूट में सजे लोगों से धीमी धीमी आवाज में बात करते पापा नानी के सामने बड़े अदब काईदे से रहने वाले पापा उसे महमान से ही लगे थे गाउं जाने पर सूट तो उतर गया था पर लोग बागों से घिरे बुंदेली बोलते हुए पापा बड़ी दूर की चीज लगते कभी दादी के गोद में सिर रख कर लेट जाते तो कभी ताई जी के पलू से हाथ पहुँचने लगते उस समय में बिल्कुल बच्चों के से लगते पापा तो बिल्कुल ही नहीं सुनो मम्मी नहा कर आ गए थी वह गीज़ट ठीक से काम नहीं कर रहा देख लूँगा अभी गैस कंपिनी को कल याद करके फॉन तो कर दोगे ना यस दीपू के स्कूल का क्या करें मिड्शेशन के एड्मिशन तो मिल जाएगा ना देख लेंगे धेरों स्कूल है यहां कहीं न कहीं तो मिल ही जाएगा कहीं न कहीं नहीं जी अच्छा स्कूल चाहिए अच्छा दूद का क्या करेंगे देरी वाले घर दे जाते हैं क्या पडोस में पूछ लो काम के लिए भी किसी को तलाश न होगा कोई छोकरा है या नहीं ओफो क्या यह सब आज की ही तारीक में तै हो जाना जरूरी है पापा एकदम जल्ला पड़े और क्या हर का मुझे ही करना होगा कम से कम महरी का इंतजाम तो तुम कर सकती हो अडोस पडोस में शरीफ लोग बसते हैं जाकर पूछ लो मम्मी तो एकदम सुबखने ही लगी ओफो पापा ने बेजारी से कहा और मम्मी के पास चले आए एक गाल पर साबुन का जाग फैला हुआ दूसरा सफा चट पेटी कोट ब्लावज के उपद तौलिया लपेटे मम्मी शंकर जी की तरह बालों का जूड़ा बनाया हुआ सच देखकर इतनी हसी आई दीपूक वह बाहर गैलरी में आकर देर तक हसता रहा मन इतना हलका हो गया था घर अब सचमोच घर बनता जा रहा था दोस्तो अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी त्वारा लिखी हुई कहानी घर अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें धन्यवाद